हर समझौते में समझदार ही क्यों झुकता है, कोई झांक के देखे एक बार कि वो अंदर से कितना टूटता है। चुभता तो बहुत कुछ है मुझको भी तीर की तरह, मगर खामोश रहती हूँ अपनी तकदीर की तरह। देखा है ज़िंदगी को कुछ इतने करीब से, चेहरे तमाम लगने लगे हैं अजीब से। कभी जो ज़िंदगी से थक जाओ तो किसी को कानों कान खबर भी न होने देना, क्योंकि लोग टूटी हुई इमारतों की ईंट तक उखाड़ कर ले जाते हैं। जीवन में शांति चाहते हो तो दूसरों की शिकायतें करने से बेहतर है खुद को बदल लें, क्योंकि पूरी दुनिया में कारपेट बिछाने से खुद के पैरों में चप्पल पहनना अधिक सरल है। सभी की ज़िंदगी में सुख दुख आते जाते रहते हैं। अपने लक्ष्य के लिए जोशीले बने, विश्वास रखिए परिश्रम का फल Safalta है। समझनी है ज़िंदगी तो पीछे देखो, जीनी है ज़िंदगी तो आगे देखो। घायल तो यहाँ हर परिंदा है, मगर जो फिर से उड़ जाए वही जिंदा है। तरक्की की दौड़ में उसी का जोर चल गया, जो बना के रास्ता भीड़ से निकल गया। ज़िंदगी का सफ़र मानो तो मौज है, वरना समस्याएं तो रोज़ हैं। जो रातों को कोशिशों में गवा देते हैं, वही सपनों में चिरागों को हवा देते हैं। जब तक भारत दुनिया के सामने खड़ा नहीं होता, कोई हमारी इज्जत नहीं करता। इस दुनिया में डर की कोई जगह नहीं है, केवल ताकत ताकत का सम्मान करती है। इंतज़ार करने वाले को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। ज़िंदगी हर पल ढलती है और जैसे रेत मुट्ठी से फिसलती है। शिकवे कितने भी हों किसी से, फिर भी मुस्कुराते रहना, क्योंकि ये ज़िंदगी जैसी भी है बस एक बार मिलती है। ज़िंदगी को गणित की तरह समझने में लगे हुए हैं, इसकी शुरुआत और अंत ढूंढने में लगे हुए हैं। ना जाने क्यों अपने आप को समाज के हिसाब से ढालने में लगे हुए हैं। अच्छा दोस्तों, फिर मिलेंगे। शब्दों को संभालना चाहिए, शब्दों में बड़ी जान होती है, इसी से ही तो इंसान की पहचान होती है।